दोस्तों wipro लिमिटेड की बात करें, स्टॉक के अंदर काफी अच्छी तेजी है, लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि wipro में बहुत सारी अपडेट लगातार निकल के आ रही है और डेली आ रही है। आज भी तीन चार बड़ी अपडेट है जिनको हम एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। वैसे अगर आप देखें तो wipro का जितना भी बुरा वक्त रहना था वो रह चुका है, अब यहाँ से एक नई शुरुआत होने वाली है। स्टॉक काफी ज्यादा करेक्ट हो चुका है, यहाँ से बहुत बड़ी तेजी आ सकती है। तो यहाँ पे इन सारी अपडेट को हम डिस्कस करने वाले हैं और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस समय में wipro में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि अगर wipro की बात करें इसको बोनस का बादशाह कहा जाता है। बहुत ही जबरदस्त इसने बोनस दिया है। आप देख सकते हो पूरे इंडियन स्टॉक मार्केट के इतिहास में इससे शानदार बोनस किसी ने नहीं दिया। अगर ये अभी तक इसने बोनस नहीं दिया होता तो इसकी जो प्राइस है वो एमआरएफ से भी ज़्यादा हो सकती थी। तो आप समझ सकते हो कि wipro कितना कमाल का स्टॉक है आपके लिए। इस समय काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुका है, जहां पे 740 की प्राइस का स्टॉक था वो अभी 413 के आसपास मिल रहा है, जबकि इस समय हमारा बाजार ऑल टाइम हाई पर है। ऐसे में करेक्ट स्टॉक जो मिल रहा है उसमें खरीदारी की सलाह तो बनती है, क्योंकि IT sector में आने वाले समय डेफिनेटली तेजी बनेगी और आज IT sector दौड़ भी रहा है। तो यहाँ पे इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले आज के ट्रेडिंग को अगर डिस्कस करें तो आप देख सकते हो wipro अभी फिलहाल 413 पर ट्रेड कर रहा है, 1.72% की तेजी है। इंट्राडे में इसने 416 का हाई भी बनाया और 411 का लो भी बना, तो काफ़ी शानदार प्रदर्शन कर रहा है और अच्छे वॉल्यूम में कामकाज हो रहा है। पिछले एक महीने के हिसाब से देखें तो wipro ने करीब 5.47% का पॉजिटिव रिटर्न दिया है और अगर हम सिर्फ 5 डेज की भी बात करें तो स्टॉक में हमने 3.97% की तेजी देखी है। तो स्टॉक बिल्कुल बुलिश जोन में है और आने वाले समय डेफिनेटली यहाँ पे अच्छी तेजी देखने को मिलेगी। पूरे नाइट देखें तो IT sector में बहुत ही ज़बरदस्त तेजी है। 31,173 के स्तर पे IT है, जहां पे हमें 780 पॉइंट की ज़बरदस्त तेजी देखने को मिल रही है, यानी 2.57% अप पर है निफ्टी IT. तो कमाल कर रहा है निफ्टी IT sector. यहाँ पे एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। wipro इंफ्रास्ट्रक्चर इंजीनियरिंग ने एक कंपनी एक्वायर की है। ये पुणे बेस्ड फर्म है लाइन क्राफ्ट। आप देख सकते हो लाइन क्राफ्ट एक सॉफ्टवेयर बेस्ड कंपनी है जिसको ए वन और एम एल एक्सपर्ट ने इसको डिजाइन किया है और ये काफ़ी शानदार इसका बिजनेस है। जैसे कि आपको पता होगा wipro बहुत सारे अलग-अलग बिजनेस करते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हो इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन बिजनेस जो कंपनी है wipro इंफ्रास्ट्रक्चर इंजीनियरिंग, उन्होंने यहाँ पे अनाउंस किया है कि उन्होंने Pune based company A one embedded company को यहाँ पे इनके साथ में कोलैबोरेशन किया है लाइन क्राफ्ट। लाइन क्राफ्ट की बात करें, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग के ऊपर काम करने वाली कंपनी है और इसकी वजह से ये जो एक्विजिशन हुआ है आप देख सकते हो कि इसकी वजह से बिजनेस जो है और बढ़ता हुआ दिखाई देगा wipro का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो wipro लगातार बिजनेस एक्वायर करे, चाहे इंडिया में हो या फिर बहुत सारी फॉरेन कंट्रीज में हो, लगातार नए बिजनेस में एंट्री हो रही है, नए बिजनेस को एक्वायर किया जा रहा है। और यहाँ पे देखो इस मौके पे wipro इंफ्रास्ट्रक्चर के इंजीनियरिंग के जो सीईओ है प्रतीक कुमार, उनका कहना है कि इस एक्विजिशन के बाद में हमारे डिजिटल कैपेबिलिटीज़ में और भी बढ़ोतरी होगी और ऑटोमेशन सॉल्यूशन में हमें और एक नई आयाम स्थापित करने को मिलेगा। इसमें हम दो कदम आगे बढ़ सकते हैं। ये एक्विजिशन हमारे लिए काफ़ी मायने रखने वाला है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि लगातार बिजनेस एक्वायर जिस तरह से किए जा रहे हैं, उससे बात समझ में आ रही है कि आने वाले इसमें wipro कुछ कमाल करता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा एक और बड़ी अपडेट और है, wipro अमेजन के लिए सिक्योरिटी लेक और cyber security data lake system के ऊपर काम करते हैं। यानी wipro की अमेजन को बहुत सारी सर्विस प्रोवाइड करने वाले, यानी जो अमेजन की वेब सर्विस है उसको एक सिक्योरिटी प्रदान करने वाले है wipro. तो आप देख सकते हो अमेजन के लिए काफ़ी ज़्यादा सर्विस प्रोवाइड करने वाले। इसके अलावा अगर देखें तो wipro ने डाटा इंटेलिजेंस स्वीट्स लॉन्च किया है और एक क्लाउड बेस्ड ये मॉडर्न सर्विस है। आप समझ सकते हो कि क्लाउड बेस्ड सर्विस के लिए बहुत सारे यहाँ पे नए नए एक्सपेरिमेंट किए जा रहे हैं और अमेजॉन के लिए आप देख सकते हो कि इसमें एक नई सर्विस प्रोवाइड की जाएगी wipro के माध्यम से। तो कुल मिला के देख सकते हो wipro का कारोबार लगातार बढ़ रहा है। इसके अलावा आपको पता होगा wipro का लाइटिंग डिवीजन भी है और यहाँ पे उन्होंने एक ओरा एयर के साथ में पार्टनरशिप की है। तो ये देख सकते हो ओरा एयर जो इजराइल बेस्ड कंपनी है और ये एयर प्योरीफाई बनाती है। और आप समझ सकते हो कि अब wipro लाइटिंग इस प्रोडक्ट को यहाँ पे इंडिया में बेचेंगे और बाहर दूसरी कंट्रीज में बेचेंगे, क्योंकि पार्टनरशिप इनकी हो चुकी है ओरा एयर के साथ में। तो यहाँ पे देख सकते हो कि एक बार पेंडेमिक दौर के बाद में अब लोग काफ़ी ज़्यादा अपनी हेल्थ को लेकर ध्यान देने लगे। ऐसे में एयर प्योरीफायर का मार्केट बढ़ने लगा है। इसका फ़ायदा उठाने के लिए wipro ने यहाँ पे बिजनेस टाइप किया है इजराइल कंपनी के साथ में। तो आने वाले समय इनके प्रोडक्ट के माध्यम से wipro का कारोबार बढ़ता हुआ दिखाई देगा, यानी wipro लाइटिंग के डिवीजन में और भी नए प्रोडक्ट यहाँ पे आपको लॉन्च होते हुए दिखाई देंगे। तो कुल मिला के wipro लाइटिंग डिवीजन का पोर्टफोलियो आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा, वहाँ पे बहुत सारे नए प्रोडक्ट ऐड होते हुए दिखाई देंगे। तो जिस तरह से एग्रेसिव तरीके से आप देख सकते हो कि wipro अपने बिजनेस को आगे बढ़ा रहे, डेफिनेटली wipro की प्राइस यहाँ पे रुकने वाली नहीं है अब। इसके अलावा एक बड़ी अपडेट और, wipro ने वेरिजोन बिजनेस जो यूएस बेस्ड एक कंपनी है उनके साथ में दोनों ने हाथ मिलाए और अब ये देखते हो इसके माध्यम से network A S A service offer करेंगे अपने कस्टमर को। आप देख सकते हो ये जो नाज सर्विस है ये एक बहुत ही मजबूत और यूनिक सर्विस है और IT sector में wipro लगातार बहुत सारे एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और इसीलिए लगातार बिजनेस टाइप किए जा रहे हैं। तो ये वेरिजोन बिजनेस के साथ में जो बिजनेस टाइप किया है इसकी वजह से इनके जो देखो नेटवर्क, क्लाउड, मोबाइल टेक्नोलॉजी और डाटा होस्टिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे संभावना निकल के आएगी और इनके कस्टमर को एक नई लेटेस्ट टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी, एक नई सुविधा का लाभ मिलेगा। तो कुल मिला के जिस तरह से wipro के बिजनेस टाइप हो रहे ये वाकई में wipro को बहुत मजबूती प्रदान करने वाले। इसके अलावा अगर आप देखें तो एक बड़ी डील हुई थी, बल्क डील, जिसके माध्यम से wipro के शेयर खरीदे गए और बेचे गए। यहाँ पे देख सकते हो French based multinational finance service company है सोसिएट जनरल, जिन्होंने यहाँ पे करीब आप देख सकते हो 405 की प्राइस से करीब 72.90 करोड़ रुपीस के शेयर खरीदे हैं। बहुत बड़ी बल्क डील के माध्यम से शेयर ये खरीदे गए। ये 29 तारीख को हुई है ये डील। लेकिन सामने अगर आप देखें तो बीएनपी परिबास फंड ने करीब 405 की प्राइस में 72.90 करोड़ रुपीस के शेयर 405 की प्राइस में देख सकते हो कि उन्होंने बेचे, अपनी प्रॉफिट बुकिंग की है। तो यहाँ पे एक तरफ बड़े फंड हाउस ने बिकवाली की है तो दूसरे फंड हाउस ने तुरंत उन शेयरों को खरीद लिया। तो आप ये समझ ही सकते हो कि wipro में अच्छी खासी खरीदारी भी हो रही है और wipro लगातार मजबूत भी हो रही है। ऐसे में आपको बिना डरे इस समय wipro में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि आप देख सकते हो इससे पहले wipro ने अपने मैनेजमेंट में बदलाव किया है, लगातार हर नए क्षेत्र में एंट्रियाँ भी हो रही है, नए बिजनेस को आजमाया भी जा रहा है, साथ में अपनी टीम में बदलाव किया जा रहा है, नए लोगों की भर्ती की जा रही है। और साथ में अगर आप देखें तो सबसे बड़ी बात यह कि अपनी जो एम्प्लॉयज़ है उनको वेरिएबल पे भी शुरू कर दिया देना वापस। इसका मतलब wipro फिर से पटरी पे आ चुकी है और जो कमियां थी वो दूर होने लगी है, जल्दी बोनस की संभावना भी बन सकती है। अब wipro का बिजनेस देखें तो वो भी आपको लगातार बढ़ता हुआ दिखाई देगा। जहां पे 2018 में इनका रेवेन्यू 54,487 के बीच के आसपास था, वो 2022 में आप देख सकते हो बढ़ के 79,312 के बीच के आसपास पहुंच गया। जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है। भले बीच में एक दो क्वार्टर में थोड़े से कमजोर देखने को मिले, रिजल्ट में कमी रही है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप पिछले पाँच साल का कंपेयर करें तो रिवेन्यू जबरदस्त बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इसके अलावा अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो 2018 में जहाँ पे 8,002 करोड़ रुपीस का जो प्रॉफिट था वो लगातार हर साल बढ़ा है और आप देख सकते हो 2022 में बढ़ के 12,237 करोड़ रुपये तक पहुंच गया। तो ये ग्राफ आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा हर साल, प्रॉफिट कहीं पर भी कम नहीं हो रहा है। तो ऐसे में आप देख सकते हो wipro बिल्कुल पटरी पे है और वाकई में आने वाले समय यहाँ पे एक आपको अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। कम्युनिटी सेंटिमेंट स्टॉक के साथ बना हुआ आप देख सकते हो 69% बाय की कॉल है, 27% सेल की कॉल है, 4% होल्ड की कॉल है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 100 में से 73% लोग इसको लेना पसंद करें, यानी लोगों का अच्छा खासा रुझान स्टॉक की तरफ बन चुका है। अब इसके पिवोट लेवल को भी हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से गिरावट होती है तो 403 का फर्स्ट सपोर्ट है, ये टूटा तो स्टॉक 400 तक जाएगा और नीचे गया तो फोर हंड्रेड, थ्री हंड्रेड नाइन्टी एट तक जा सकता है। लेकिन जैसे ही पॉजिटिव माहौल बनेगा तो आप देख सकते हो 409 का फर्स्ट रेजिस्टेंस है, ये ऑलरेडी ब्रेक हो चुका है। सेकंड रेजिस्टेंस 411 का है, इसको भी ब्रेक कर लिया है और तीसरा रेजिस्टेंस 414 का है, इंट्राडे में ये भी ब्रेक हुआ है। तो कुल मिलाकर स्टॉक बुलिश जोन में और आने वाले समय यहाँ पे डेफिनेटली तेजी बनेगी। तो नजरिया लॉन्ग टर्म का लेके इस समय wipro में इन्वेस्टमेंट करने का मौका आ चुका है। कम से कम स्टॉक को आप अगर 2 से 3 साल के लिए होल्ड कर लेते हो तो इसकी प्राइस डेफिनेटली 1000 को टच कर जाएगी, यानी ये 4 डिजिट में चला जाएगा स्टॉक। तो ऐसे में आपको निवेश बिल्कुल करना चाहिए wipro में। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.